NewsClick में आपका स्वागत है। पिछले 28 नवंबर को एंगल्स की 200वीं वर्षगांठ को मनाया गया पूरी दुनिया में। उसी को लेकर आज हमारे साथ दो महत्वपूर्ण मेहमान हैं जो एंगल्स के राजनीतिक प्रासंगिकता पर और उनकी राजनीति को लेकर हमसे बात करेंगे। पहले हमारे गेस्ट हैं कॉमरेड सुभाषिनी अली, जो पोलित ब्यूरो मेंबर हैं CPIM की, और प्रवीर पुरकायस्थ जो एडिटर इन चीफ हैं NewsClick के। तो जो मेरा पहला सवाल है वो प्रवीर से है। प्रवीर, आप हमें ये बताइए कि 200 साल हो गए मार्क्स एंगल्स के जन्म को, और आज ऐसी क्या जरूरत है कि एंगल्स को पढ़ने की? जैसे दुनिया भर में कहा जा रहा है कि एंगल्स को स्थापित करने के लिए कुछ नए नए अध्ययन हो रहे हैं, उन अध्ययनों के पीछे का क्या समझ है और ऐसी क्या आवश्यकता है एंगल्स को आज पढ़ने की?
सिर्फ एंगल्स नहीं, मार्क्स और एंगल्स और मार्क्सिज्म की दुनिया में इस वक्त फिर से चर्चा इसीलिए हो रहा है कि जो संकट दुनिया के सामने है, चाहे वो ग्लोबल वार्मिंग की, चाहे कि इकोनॉमिक मेल्टडाउन जो 2008 के संकट के बाद चल रहा है, इसके साथ साथ और भी जो कोविड-19 के वजह से जो दुनिया में चैलेंजेस हैं, ये सब को लेके एक पूंजीवादी संकट के खिलाफ क्या चिंतन हो सकता, इसके बारे में लोग सचेत हैं और इसके बारे में लोग पढ़ाई भी कर रहे हैं। एक हिसाब से मार्क्सवाद का एक कह सकते हैं एक नया दौर शुरू हुआ है। पर इसमें एक कमी रही है कि वैज्ञानिक तबके, टेक्नोलॉजी के जो लोग हैं, विज्ञान के जो लोग हैं, वो एक हिसाब से राजनीति से अपने आप को काफी अलग रखते हैं। और जो पहले की स्थिति थी, खास तौर से दूसरा महायुद्ध के बाद, खास तौर से न्यूक्लियर वेपन्स की प्रयोग के बाद हिरोशिमा नागासाकी में, जो वैज्ञानिकों की जो भूमिका थी, खास तौर से पीस मूवमेंट में, उस तरह भूमिका वैज्ञानिक तबके को इस वक्त हम नहीं देख रहे हैं। और कोविड-19 साफ कर दिया कि एपिडेमियोलॉजिस्ट जो कह रहे हैं कि वो राजनीतिक बात है कि पब्लिक हेल्थ जब तक सेंटर में नहीं रहेगा हमारे पॉलिसीज की, तब तक इन्फेक्शियस डिजीज की जो प्रभाव है, प्रकोप है, वो हमारे समाज में रहेगा। अब तक ये सिर्फ गरीब देशों में था, अब जो है दुनिया भर में है, इसीलिए लोग इसके बारे में फिर सोचने लगे हैं। ये सब राजनीतिक बात है, पर विज्ञान टेक्नोलॉजी के साथ जुड़े हुए हैं। और अब देख ही सकते हैं कि मोनोपोली डिजिटल मोनोपोलीज की जो प्रभाव है उसके ऊपर भी जब तक वैज्ञानिक और टेक्नोलॉजिस्ट इस राजनीतिक बहस में नहीं आएंगे तब तक हम एक हिसाब से कमजोर पड़ेंगे नए सोच की और नए चिंतन के लिए। तो एंगल्स की अहमियत यह है कि उन्होंने विज्ञान पर काफी दिलचस्पी लेकर पढ़ाई की, उनकी अध्ययन बहुत गहरा था, बहुत विस्तृत था, और उस वक्त की जो विज्ञान था जिसको आज शायद हम 200 साल बाद उस तरह से पहचान भी नहीं पाएंगे, पर जो सवाल उन्होंने उसके अंदर रखा था वो अभी भी शाश्वत है। वो है कि हमें गतिशीलता की तरफ से विज्ञान की दुनिया, प्रकृति को देखना चाहिए, ये स्थिर नहीं है, ये हमेशा मैटर इन मोशन जो कहें कि बदलती रहती है, इसको देखें। और एंगल्स की जो दूसरी बात रही डायलेक्टिक्स की लॉज के अलावा, वो है कि डायलेक्टिक्स ऑफ नेचर उनके एक छोटा सा एक चैप्टर है ऑन हाथ कैसे इंसान को बदला और लेबर कैसे हाथ को बदला। तो ये जो हाथ उन्होंने एवोल्यूशन, ह्यूमन एवोल्यूशन के प्राथमिकता हाथ को दिया, जिससे हम टूल्स बना सकते हैं। और उन्होंने ये भी कहा एवोल्यूशन सिर्फ टूल्स बनाने के लिए नहीं था, टूल्स से भी हमारा हाथ के एवोल्यूशन हुआ है। तो डुअल कैरेक्टर जो है प्रोडक्ट लेबर की हमारी एवोल्यूशन में और इन टूल्स की एवोल्यूशन में दोनों एक साथ देखना है कि समाज और प्रकृति ये एक परस्पर की जो संबंध है वो हमारे लेबर के जरिए होता है। तो इस पे वैज्ञानिक दुनिया में आज भी अगर आप देखें तो हम मानते हैं कि human beings are tool making animals, कि हम टूल बनाते हैं, पर इस प्राथमिकता को हम भूल जाते हैं क्योंकि हमें लगता है हम हर जानवरों से अलग है, हमारे अलग करने वाला ये सिर्फ अपना कहते हैं लेबर प्रोसेस जो हाथ से जिसकी सृष्टि हुई थी, ये एंगल्स ने दर्शाया था। डायलेक्टिक्स ऑफ नेचर उन्होंने खत्म नहीं किया था, एंटी ड्यूरिंग जैसे पुस्तकें उन्होंने खत्म तो किया था। डायलेक्टिक्स ऑफ नेचर उनकी, क्योंकि मार्क्स के मौत के बाद उन्होंने उसी पर ध्यान दिया, मार्क्स के कैपिटल वॉल्यूम 2 वॉल्यूम 3 वगैरह लिखने की, वो अधूरा रह गया है। पर अभी भी उस चीज में अगर आप जाएंगे तो बहुत सारे ऐसे चीजें मिलेंगे जो आज के लिए भी जो हमारे बहुत ही इम्पोर्टेंट है।
कॉमरेड सुहासिनी, आप खास करके चूंकि आंदोलनों से सीधे तौर पे जुड़ी रही हैं, तो क्या जो प्रवीर ने कहा कि जो अकादमिक तौर पे या जो विज्ञान के नजरिए से एंगल्स के जो पढ़ने की जो आज जरूरत है, मूवमेंट में भी क्या इसी तरह की सोच है एंगल्स को लेकर?
देखिए, मैं ये नहीं कहूँगी कि एंगल्स को लेकर के सोच है, क्योंकि बहुत से लोग जो आंदोलन में हैं, जो मूवमेंट में हैं या संगठनों में हैं, वो शायद एंगल्स को जानते नहीं हैं। लेकिन अगर हम महिला आंदोलन को देखें तो निश्चित रूप से महिला आंदोलन के अंदर जो सबसे अधिक प्रभावशाली सोच है, जो एक वामपंथी सोच है, उसका उदय कहाँ से होता है, वो कहाँ से आता है? वो इस बात से आता है जिसको एंगल्स ने शायद दुनिया में सबसे पहले लोगों के सामने स्पष्ट रूप में रखा कि ऐसा नहीं है कि महिलाएं हमेशा से ही दबी हुई थीं, हमेशा से ही उनका दूसरा दर्जा था। आज जब हम लोग महिलाओं की स्थिति को बदलने की बात करते हैं तो हमारे जवाब में आता है कि अरे ये तो कभी हो ही नहीं सकता है, क्योंकि दुनिया में हमेशा हमेशा से ही औरतों की अलग भूमिका रही है, उनका दूसरे दर्जे का स्तर रहा है समाज के अंदर, ये तो कभी बदल नहीं सकता है। तो इसका जो सबसे प्रभावशाली जवाब है वो हमें एक तरह से एंगल्स की सोच और एंगल्स के लेखन से ही मिलता है, और वो ये है कि हमेशा ऐसा नहीं था। अब आप लोग तो जानते ही हैं, प्रबीर ने भी कहा कि मार्क्सवादी सोच जो है वो डायलेक्टिकल है, मतलब वो बदलाव के बारे में हमको बताता है और ये भी बताता है कि बदलाव की एक दिशा होती है। जब एक तरह से समाज आगे बढ़ता है तो एक ऐसा समय आता है जब एक वो छलांग मारता है और एक नए तरीके का समाज बनता है। तो इस सोच को उन्होंने, क्योंकि आज हम लोगों की एक बहुत बड़ी कमजोरी है, प्रबीर भी यहाँ बैठे हैं, कि हम लोग इस बात को तो मानते हैं कि हाँ हमको द्वंद्वात्मक तरीके से सोचना पड़ेगा, लेकिन हम हर क्षेत्र में द्वंद्वात्मक तरीके को लागू करने की कोशिश नहीं करते हैं। हर क्षेत्र में, जैसे उन्होंने कहा, जैसे साइंस इस समय थोड़ा सा इस सोच से अलग है, हालांकि साइंटिस्ट को नेचुरली मतलब सहज रूप से द्वंद्वात्मक होना चाहिए, लेकिन अक्सर वो नहीं है। तो ये जो द्वंद्वात्मक सोच उन्होंने समाज के बारे में तैयार की और उसके नज़रिए से जब उन्होंने महिलाओं की हालत को देखा तो कई चीज़ों को उन्होंने स्पष्ट किया और उन्होंने महिलाओं के बदलते स्तर को समाज के अंदर बदलाव के साथ जोड़ने का काम किया। और उन्होंने बहुत दिलचस्प बात बताई जो हम लोग जब अपनी महिलाओं के बीच में बैठते हैं और उनको समझाते हैं तो समझाना इतना मुश्किल भी नहीं होता है, क्योंकि हमें खुद अपने इतिहास से या अपने जो एपिक्स हैं हमारे, महाभारत है, रामायण है या दूसरे हैं, उनसे भी बहुत सारे उदाहरण मिलते हैं जो एंगल्स की सोच को स्पष्ट करने में बहुत हमारी मदद करती है। तो वो ये कहते हैं कि जो बहुत ही प्राचीन काल था तो उसमें जो हम आज याद करते हैं कि महिलाओं का बहुत ऊंचा स्तर था, तो वो ऊंचा तो था, ये बात सही है, लेकिन उसकी वजह ये थी कि जो समाज था वो बहुत पिछड़ा हुआ समाज भी था। एक मामले में बहुत आगे बढ़ा हुआ था कि महिलाओं का स्तर बहुत ऊंचा था, लेकिन अगर उस समाज के हम रहन सहन को देखें, उनकी जीविका की स्थिति को देखें, तो वो बहुत पिछड़ा हुआ समाज था, क्योंकि उस समाज में निजी संपत्ति का उदय नहीं हुआ था और लोग जो बहुत ही कम साधन थे, बहुत कम औजार थे और जो भी खाने पीने की चीजें वो जुटाते थे वो सब मिल बांट करके खाते थे। और फिर उस समाज में फिर कैसे एक जो बहुत बड़ा परिवर्तन आया वो शायद कृषि के विकास के साथ आया कि जब कृषि का विकास हुआ और समाज में एक इतना उत्पादन होने लगा जो केवल जिंदा रहने के लिए काफी नहीं था बल्कि कुछ और भी काम संभव थे या और भी नए तरीके का जीवन संभव था, तो फिर समाज के अंदर निजी संपत्ति का उदय हुआ, प्राइवेट प्रॉपर्टी का जन्म। और इस निजी संपत्ति के उदय के साथ निश्चित रूप से लोगों की सोच में बहुत बड़ा परिवर्तन आया। मेरा तेरा और मैं अपना बढ़ाऊं, मैं तुम्हारा छीनूं, मतलब ये सारे नए ख्याल समाज के अंदर पैदा हुए। लेकिन इसके साथ साथ जब निजी संपत्ति पैदा हुई तो तब तक, जैसा कि हमें मालूम है और हम लोग जब पढ़ते हैं अपने इतिहास को तो उसमें भी उदाहरण मिलते हैं कि जिस तरह की शादी आज हम देखते हैं कि एक आदमी एक औरत के साथ शादी करता है या कम से कम एक औरत केवल एक ही आदमी के साथ शादी करती है। जो बहुर विवाह की प्रथा थी वो पुरुषों के लिए तो बहुत दिन तक, सदियों तक चली, लेकिन महिलाओं के लिए समाप्त हो गई। तो क्यों समाप्त हो गई? महिलाओं के लिए बहुर विवाह की प्रथा मतलब हाल के इतिहास तक क्यों नहीं चली? तो इसके पीछे जो जवाब एंगल्स हमें देते हैं वो बिल्कुल सही है कि जब जो निजी संपत्ति है, जब उसका प्रवेश समाज में हुआ और उस संपत्ति के ऊपर, क्योंकि जो औजार थे उस पर काम करने के लिए जैसे हल इत्यादि, उस पर पुरुषों की मिल्कियत थी, पुरुष उसके मालिक थे, तो उस संपत्ति के भी पुरुष ही मालिक हुए। तो उसके साथ फिर ये निश्चित रूप से एक चाहत पैदा होती है कि हमारी जो औलाद है और हमारी जो जायज औलाद है, यानी हमारी जो लेजिटिमेट संतान है, वैध संतान है, उसको ही हमारी संपत्ति का वारिस होना चाहिए। और जब आप वैध और अवैध संतान के बीच में फर्क करने लगते हैं और जब आपकी प्राथमिकता हो जाती है कि आप से ही, यानी पुरुष से ही पैदा संतान को उसका वारिस होना चाहिए, तो फिर औरतों के ऊपर बंधन डाला जाना ये बिल्कुल स्वाभाविक हो जाता है, क्योंकि फिर औरतों को शारीरिक रूप से एक तरह से बंद रखना, उनके ऊपर तमाम तरह के बंधन डालना, उनका जो क्षेत्र है उसको घर में परिवर्तित करना और उनके आने जाने, उनके मिलने जुलने को पूरी तरह से नियंत्रित करना, ये बहुत जरूरी हो जाता है। इसी को करके एक पुरुष अपने वैध संतान को मतलब सुनिश्चित कर सकता है। अब ऑब्वियसली अक्सर ये सुनिश्चितता नहीं होती है, मतलब लोग रास्ते निकालते हैं, लेकिन आम तौर पर इन बंधनों से, ये केवल शारीरिक बंधन नहीं, ये केवल हिंसा का डर नहीं, बल्कि जो तमाम विचारधारात्मक लोगों के अंदर परंपरा के नाम पर, धर्म के नाम पर, आदर्श के नाम पर तमाम चीजें लोगों के दिमाग में डाले जाते हैं, तो वो भी इन बंधनों को बहुत पुख्ता और बहुत मजबूत करने में मदद करते हैं। तो ये जो सोच हमने एंगल से पाई, हमारे आंदोलन ने पाई, ये सिर्फ हम लोग जो कम्युनिस्ट हैं हम तक सीमित नहीं है, ये सोच बहुत दूर तक फैली है हमारे पूरे महिला आंदोलन में। बहुत से लोग जो शायद एंगल्स का नाम या एंगल्स की किताब से अपरिचित हैं, वो भी इस बात को समझते हैं और उनके अंदर भी अब ये समझ काफी दूर तक जा चुकी है कि जब तक कोई एक समाजवादी व्यवस्था नहीं स्थापित होती है, जब तक एक तरह से जो निजी संपत्ति है उसका जो बोलबाला है, वो जो हावी है तमाम मानवीय रिश्तों के ऊपर, जब तक इसमें कमी नहीं आएगी तब तक महिलाओं की मुक्ति भी संभव नहीं है। अब इसकी सोच काफी प्रचलित है हमारे महिला आंदोलन में और ये हमारी बहुत बड़ी मजबूती है। हम कहते हैं कभी कभी लोग, प्रबीर नहीं लेकिन और लोग हमसे झगड़ा भी करते हैं कि शायद इसीलिए हम देखते हैं कि कई मामलों में महिला आंदोलन शायद सबसे ज्यादा प्रगतिशील है और शायद सबसे ज्यादा बुनियादी सवालों को भी उठाती है। और निश्चित तौर पे अगर एंगल्स को हमारे भारतीय समाज का और भी ज्यादा शायद ज्ञान होता तो वो ये भी बात जोड़ते जिसको हम लोग बहुत एहसास करते हैं कि निजी संपत्ति की सोच के साथ और निजी संपत्ति के प्रभुत्व के साथ साथ हमारे देश में महिलाओं को सीमित और नियंत्रित रखने की एक और बहुत बड़ी संस्था है और वो है वर्णाश्रम धर्म, वो है जात की संस्था। क्योंकि जाति पवित्रता को बनाए रखना ये भी महिला की ही जिम्मेदारी है। महिला को ही अपने जात के अंतर्गत सीमित करके, महदूद करके उसका कोई भी शारीरिक रिश्ता उस जात के बाहर होना ही नहीं चाहिए। इसी को सुनिश्चित करके जात की पवित्रता को बनाए रखा जा सकता है। तो हमारे देश में, हमारे समाज में एक तो निजी संपत्ति और उससे निकला पुरुष प्रधानता और आज जो हम पूंजीवाद का विकास देख रहे हैं, पूंजीवाद, ये सारी चीजें तो महिलाओं के मतलब अधिकारों को सीमित करती ही हैं, लेकिन हमारे देश में अगर आप देखें तो वर्णाश्रम धर्म की संस्था भी और उसको मानने वाले लोग और उनकी सोच भी बहुत महिलाओं के अधिकारों पर कुठाराघात करता है। और इसका सबसे बड़ा उदाहरण है मनुस्मृति, क्योंकि उस मनुस्मृति में साफ साफ लिखा है कि किसी महिला को बचपन से लेकर के बुढ़ापे तक अपने ऊपर किसी प्रकार का नियंत्रण नहीं हो सकता है। हमेशा बाप, भाई, बेटा या पति, उन्हीं के नियंत्रण में महिला को रहना चाहिए। ये मतलब सबसे जबरदस्त नियंत्रण की जो नियम है वो मनुस्मृति और हमारे जो समाज में वर्ण व्यवस्था को बनाए रखने वाले लोग हैं वो उसको लागू करते हैं। और आज ऐसे लोग हमारे देश में राज कर रहे हैं और उसका नतीजा अभी हमने उत्तर प्रदेश में देखा, जहां ये महिलाओं की जो पवित्रता है, अंतरजाति विवाह पर तो ऑनर किलिंग्स आप जानते हैं बहुत बड़ी संख्या में हो रहे हैं, उनके लिए कोई कानून नहीं बन रहा है। और अब तो जो अंतर धार्मिक विवाह है उनको भी पूरी तरह से बिल्कुल बंद करने के लिए, मतलब हमारा जो संविधान अधिकार देता है महिला को, उसको छीनने के लिए उत्तर प्रदेश की सरकार ने अध्यादेश पास किया है। वो बहुत ही, जिसको अंग्रेजी में कहते हैं ड्रैकोनियन है, और उसके दो लक्ष्य हैं। एक तो निश्चित रूप से महिलाओं के अधिकार का हनन करना और जो मुस्लिम समाज के लोग हैं उनके ऊपर अत्याचार और भी ज्यादा करना, और उसके साथ उसको लेकर के समाज के अंदर धार्मिक ध्रुवीकरण को और भी ज्यादा मतलब गहराई के साथ समाज के अंदर तैयार करना, और इस ध्रुवीकरण के चलते जो ये भारतीय जनता पार्टी और संघ परिवार है वो राजनीतिक लाभ भी अपना उठाती है। तो एंगल्स ने जो बताया वो निश्चित रूप से आज हमारी इस बड़ी लड़ाई में बहुत हमारे लिए मदद करती है, हमको औजार देती है, हथियार देती है कि हम भी अपने जो हमारा जो स्तर है समाज में उसको समझने के लिए बहुत कुछ हमको एंगल्स से मिला है। और जो एंगल्स ने हमको दिया है उससे हम ये जो आज नए हमले महिलाओं के ऊपर हो रहे हैं उनको भी समझने में हम कुछ हद तक कारगर हैं। और यहाँ पर हम इतना ही कहना चाहेंगे कि एक दुख की बात यह है कि एंगल्स का जो हिंदी में अनुवाद हुआ है वो मेरे ख्याल से ज्यादातर सोवियत यूनियन में हुआ, और वो बहुत ही क्लिष्ट भाषा जानने वाले हिंदी मतलब जिस विशेषज्ञों को ले गए थे, तो वो जो हिंदी है इतनी क्लिष्ट है कि वो समझना बहुत मुश्किल है।
बिल्कुल
इसलिए प्रबीर जैसे लोग और लेफ्टवर्ड जैसे लोग और भी ज्यादा अनुवाद एंगल्स का करें हिंदी में, उससे हमारे सबके जो आंदोलन है उनको बहुत मजबूती मिलेगी। हिंदी इलाके में एंगल्स को जानना सबसे ज्यादा शायद जरूरी है।
तो मैं इस बात को थोड़ा अलग करके इस बात आपको एक चीज और बताना चाहता था कि जो कास्ट और प्राइवेट प्रॉपर्टी की जो जिक्र सुभाषिनी ने किया, कि उसके साथ एंगल्स ने स्टेट की भी बात की थी कि अंबेडकर ने इसीलिए कहा था कि अगर कास्ट सिस्टम को हिंदुस्तान में खत्म करना है, एनाहिलेशन ऑफ कास्ट करना है, तो इंटर कास्ट मैरिज की जरूरत है।
जरूरत है।
और ये जब तक नहीं होगा तब तक कास्ट बरकरार रहेगा। माता पिता का जो कहना है बेटा बेटी को यार इतना छोटी सी तो बात है और सब कुछ कर लो, पर शादी हमारे चुनने के बाद ही उससे
हाँ, लेकिन शादी
बिल्कुल बिल्कुल
करो। ये जो अभी भी आंकड़े कुछ है कि 4-5% से ज्यादा स्वेच्छा से शादी हिंदुस्तान में नहीं होता है, ये हमारा कास्ट सिस्टम को बरकरार रखने बहुत बड़ा मददगार है।
जिंदा रखता है, करेक्ट। और अब तो ये जो इंटर कम्युनिटी इंटरफेथ वाला अंतर धार्मिक का मामला आ गया है, वो तो और भी ज्यादा मतलब
ये भी है।
बिल्कुल बिल्कुल।
एक हिंसात्मक रूप ले रहा है।
आज बिल्कुल, तो सवालों को आगे बढ़ाते हुए आंदोलन की ही बात करते हैं। प्रवीर, आप भी साइंस आंदोलन से, विज्ञान से रिलेटेड आंदोलन से जुड़े रहे हैं। एंगल्स को लेकर और मार्क्स और एंगल दोनों को लेकर एक आम धारणा रही है कि वो प्रोडक्शनिस्ट रहे हैं और वो बेसिकली उनकी राइटिंग्स एनवायरनमेंट के प्रति इनसेंसिटिव रही है। तो आपका इसके ऊपर क्या कहना है?
इसमें दो पहलू है। एक तो है कि मार्क्स और एंगल्स जब लिख रहे थे उस वक्त उत्पादन के बारे में, पूंजीवाद की उत्पादन क्या क्या कैपेसिटी है, उसको अगर आप देखें तो एक्चुअली वो सही भी निकला, क्योंकि अब किसी ने कैलकुलेट किया है हमारा ग्लोबल जीडीपी उस वक्त से लेकर आज तक 1700 गुना बढ़ गया है। तो उस वक्त की प्रोडक्शन और आज की प्रोडक्शन में इतना फर्क है कि उसको वो चित्र जो मार्क्स एंगल्स की कल्पना में जो थी वो बिल्कुल साफ था कि ये एक बहुत बड़ा परिवर्तन उत्पादन में लाएगा। और उसके साथ साथ मार्क्स एंगल्स की आज चर्चा हो रही है इसलिए खास जिक्र कर रहे हैं। एंगल्स और मार्क्स दोनों ने इसके बारे में लिखा है कि उत्पादन के साथ साथ डिस्ट्रक्शन भी कितना आ सकता है। उन्होंने उदाहरण दिया था, मेसोपोटामिया का उदाहरण दिया था, पर मार्क्स की आप देखेंगे उसकी जिक्र है कैपिटल वॉल्यूम 1 में कि कितने वीवर्स लाखों के तादाद में हिंदुस्तान में मरे टेक्सटाइल मिल्स चलने के तहत।
Their bones are bleaching the plains of Hindustan.
Yes, the bones of the weavers are bleaching in the plains of Hindustan, तो उन्होंने कोट किया था। तो ये जो ये चित्र है ये कतई एक पाक्षिक नहीं है कि उत्पादन से सब कुछ विकसित हो जाएगा, दुनिया के सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो आज के तारीख पे जो इको सोशलिस्ट मूवमेंट की भी जो शुरुआत हुई है 60s 70s में, तो वो ये चीज को इसी से शुरू करते हैं कि मार्क्सवाद के अंदर ये चीजें है और मार्क्स एक पक्षीय तरीके से विकास सिर्फ टेक्नोलॉजी को जोड़ के, साइंस टेक्नोलॉजी को जोड़ के नहीं किया था।
और दुख की बात दूसरी है कि ये जो अटैक मार्क्स और एंगल्स पे आता है, खास तौर से मार्क्स पे नहीं एंगल्स पे ज्यादा आता है, कहते हैं मार्क्स ह्यूमनिस्ट था और एंगल्स जो है साइंस टेक्नोलॉजी ये सब चर्चा करके इसको एक डिटर्मिनिस्टिक दे दिया। ये अगर आप देखें तो मार्क्स और एंगल्स, क्योंकि मार्क्स की इस वक्त नोटबुक्स सामने है, प्रकाशित हो चुकी है, तो उस नोटबुक अगर देखें तो देखेंगे उनकी जो भी बातचीत हुई है उन दोनों के बीच में, जिस नजरिए से वो देख रहे थे, मार्क्स विज्ञान और टेक्नोलॉजी की काफी जानकारी सिर्फ नहीं रखते थे, उन्होंने कैपिटल में जो टेक्नोलॉजी इतिहास की जो जिक्र किया है टेक्सटाइल मिल्स को लेके, ये इतना गहरा और कोई हिस्टोरियन ऑफ टेक्नोलॉजी उस वक्त नहीं था जिन्होंने इन चीजों को इस तरह से विवरण दिया है।
यांत्रिक।
तो एंगल्स और मार्क्स दोनों काफी इस मामले में सेंसिटिव थे कि अगर हम बदलाव लाते हैं, बदलाव अच्छा चीज भी करेगा और उसके साथ साथ समाज के लिए और प्रकृति के लिए खतरा भी पैदा करेगा। उसकी सस्टेनेबिलिटी, सस्टेनेबल लेवल क्या होगा वो समाज को निर्णय करना है, पूंजीवाद नहीं करेगा। अगर पूंजीवाद ये करता है तो सिर्फ जो इसको कहते हैं ना, इस क्वार्टर की प्रॉफिट देखता है और शेयर मार्केट में शेयर प्राइस क्या है वो देखता है, वो दूरदर्शी हो ही नहीं सकता। If you are looking for your this quarter's profit, जिसके ऊपर आपका स्टॉक मार्केट का प्राइस निर्भर करता है, आपका स्टॉक प्राइस निर्भर करता, अब एक साल, 10 साल, 15 साल तो सोच ही नहीं सकते, एक साल भी नहीं सोच पाओगे। और इसीलिए अभी भी पूंजीवाद कोविड-19 की जिस तरह सामना कर रहा है, उसे साफ है कि उसकी आम जनता पर रुझान नहीं है, स्टॉक मार्केट की प्राइस क्या है वही सिर्फ देख रहा है, चाहे ट्रंप हो चाहे हिंदुस्तान में मोदी सरकार हो, कि स्टॉक मार्केट अगर ठीक रहा तो देश ठीक है, स्टॉक मार्केट अगर गिर गया तो बहुत बुरी हालत हो गई, और उसमें लोगों की क्या हालत हो रही है उस पर नजर डालने की जरूरत नहीं है। ये पूंजीवाद की कमजोरी है, पूंजीवाद की स्टेरिलिटी है इसको दर्शाता है। और मार्क्स एंगल्स इन दोनों इन चीजों से काफी वाकिफ थे और उनकी लेखन इस पे बहुत साफ है कि वो प्रोडक्टिविस्ट जो कहते हैं उस नजरिए से उन्होंने उत्पादन को नहीं देखा है, उत्पादन और प्रकृति की समन्वय को सामने रखते ही उनकी लेखन रही है।
एंगल्स की जो किताब है वर्किंग क्लास की हिस्ट्री को लेकर इंग्लैंड पर, क्या हम उसको पढ़ते हुए आज जो कोविड के बहाने से मजदूर वर्ग पे जो हमले हो रहे हैं उसको हम किस तरीके से उसको रिलेट कर सकते हैं?
देखिए, जो उस किताब से सामने आता है और उनके और भी लेखन से, तो वो एक मामले में बिल्कुल स्पष्ट है और हमको उनकी स्पष्टता से कुछ सीखना चाहिए। उनका ये मानना था, उन्होंने लगातार सबको समझाने की कोशिश की कि पूंजीपति अपने फायदे में ही करता है जो कुछ करता है।
अगर मान लीजिए वो मजदूरों को जो लगता है कि कोई राहत दे रहा है, तो उसमें भी कहीं ना कहीं उसका कोई स्वार्थ छिपा हुआ है। वो उस राहत को ही इसलिए दे रहा है कि उसकी उत्पादक शक्ति और ज्यादा बढ़ जाए वगैरह वगैरह। तो अगर हम देखें पूंजीवाद के इतिहास को, तो कभी भी जो मजदूरों के साथ न्याय होना चाहिए था वो तो कभी हुआ नहीं है, और जो भी मजदूरों को मिला है वो उनके संघर्षों के ही जरिए उनको मिला है, और जो उनको मिला है वो पूंजीपतियों ने और पूंजीवाद की प्रणाली ने पहले मौका पाते ही उनसे छीनने का काम किया है। ये बात आपको वो history of the working class में भी मिलेगी, और जो उनकी पूरी थ्योरी थी, मतलब सरप्लस वैल्यू की और जो पूंजीवाद के विकास की थ्योरी थी, वो बिल्कुल स्पष्ट हो जाता है। तो ये जो कुछ लोग उम्मीद करते हैं कि पूंजीपतियों का दिल होता है या कुछ अच्छे होते हैं, कुछ बुरे होते हैं, कुछ मतलब ह्यूमैनिटेरियन होते हैं, मानवीय होते हैं, कुछ नहीं होते, ये सब बिल्कुल बेकार की बातें हैं। आप अगर देखें तो जो उदाहरण हमारे सामने आ रहे हैं कोरोना काल में, आप देखिए, अगर कहीं भी मानवता की या मानवीय दृष्टिकोण की जरूरत थी तो इस कोरोना काल में थी। लेकिन आप भारत को छोड़ दीजिए, जो सबसे धनाढ्य देश है अमेरिका, आप वहां से शुरू कीजिए, तमाम विकसित देशों को देखिए और हमारे देश को देखिए, तो हर पूंजीवादी सरकार ने इस कोविड काल का पूरा का पूरा फायदा उठाया है मजदूरों के अधिकारों को समाप्त करने के लिए या कम करने के लिए, और उनको जो भी सहूलतें मिल रही थी वो उनसे छीनने के लिए। अमेरिका में तो आप जानते हैं कि जो थोड़ा बहुत वेलफेयर स्कीम है और जो उन्होंने पहले 2-3 महीनों में कुछ राहत भी दी थी, उसके बाद वो भी देना बंद कर दिया। जो वो हर एक के अकाउंट में कुछ पैसा डाल रहे थे वो भी उन्होंने बंद कर दिया। हाँ, हमारे यहाँ सिर्फ यही नहीं कि कानून बना करके जो कम से कम 100 साल के ट्रेड यूनियन आंदोलन ने लड़ करके जो कुछ हासिल किया था उसको तो समाप्त कर ही दिया, लेकिन इसके साथ साथ बिल्कुल अमानवीय तरीके से जो प्रवासी मजदूर अपने घरों से दूर दूसरी जगहों पर थे काम के लिए, उनकी दिक्कतों को दूर करने के लिए सरकार ने बिल्कुल कुछ भी नहीं किया तमाम वादों के बाद। और फिर जिस तरह से उनको लौटने के लिए मजबूर किया किन परिस्थितियों में, तो पूंजीवाद का बहुत ही बेहुदा और नंगा चेहरा सामने आया है। और ये वही चेहरा है जो आपको लगातार कैपिटल में, एंगल्स की हिस्ट्री में बार बार देखने को मिलेगा कि हर मौके को पा करके पूंजीवाद अपना यही चेहरा दिखाता है, क्योंकि यही उसकी असलियत है। आज अगर आप एनवायरनमेंट की बात कर रहे हैं तो वो तो आप जानते ही हैं कि 4-5 बड़े बड़े तेल की कंपनियां हैं जो आधे से ज्यादा प्रदूषण के लिए जिम्मेदार हैं, लेकिन उसको अगर आप छोड़ दें तो ये जो इलेक्ट्रिक कार बनाने वाला है, जो टेस्ला का मालिक है, वो कितना खुश होता है कि जब बोलिविया में सरकार बदलती है और उसको लगता है कि बोलिविया के सारी ऊर्जा पर और सारे संसाधनों पर उसका कब्जा हो जाएगा और उसको वो लिथियम मिल जाएगी जो उसके लिए ज़रूरी है, और उसका शेयर प्राइस एकदम से उछल जाता है। और फिर उसके बाद तख्ता पलट होता है, वहाँ पर इलेक्शन होता है और मोरालेस की पार्टी जीत जाती है और टेस्ला का शेयर प्राइस नीचे गिरता है। तो ये दिखाता है कि ये जो प्रणाली है इसमें अच्छाई की उम्मीद करना ये सबसे बड़ी बेवकूफी है, ये नादानी है, ये एक तरह से जिसको कहना चाहिए उनका हथकंडा बन करके काम करना है।
बिल्कुल
ये प्रणाली शोषण पे ही आधारित है और यही वो दोनों लिख रहे थे, बार बार लिख रहे थे, बार बार बता रहे थे कि इससे उम्मीद मत करो, इसीलिए इसको हटाना है।
जी,
अगर इसमें उम्मीद होती सुधार की तो फिर क्रांति की जरूरत नहीं होती, फिर धीरे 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 कुछ हम लोग आगे बढ़ते, कुछ सुधार होता और कोई अच्छे दिन हमको देखने को मिलते।
बिल्कुल
लेकिन चूंकि इन्होंने साबित कर दिया कई बार कि इसमें सुधार हो ही नहीं सकता है।
ठीक है। तो जो हमारे पास जो टाइम था उसको देखते हुए आज के लिए हम इतना ही इसी पे रुकते हैं। ऐसे तो एंगल्स के लिए और बहुत कुछ कहना बाकी है। धन्यवाद आप दोनों का बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत शुक्रिया।